गुड मॉर्निंग एवरीवन और ममता की दुनिया में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। जी हाँ मैं ज़्यादा दिनों तक अपने आप को कैमरे से दूर नहीं रख पाई तो बिना सोचे समझे आज मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी। <laughs> लेकिन मैं दे रही हूँ वॉइस ओवर क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा था कहाँ से शुरू करूँ, कैसे शुरू करूँ। तो बस मैंने क्लिप पे क्लिप ले ली और सोचा कि चलो इस बार वॉइस ओवर के साथ ही सही। तो ये है मेरा आज का नाश्ता, ब्रेड रोल। और सुबह के शायद बज रहे हैं नौ, साढ़े नौ, मुझे जाना है शॉपिंग पे तो इसीलिए सब कुछ जल्दी जल्दी करके मैं हो गई हूँ रेडी। और बस अब मैं खा पी के निकलूँगी शॉपिंग के लिए। सबको पता है मैं एक ही जगह जाती हूँ, <laughs> वेंकटेश्वरा गारमेंट्स। तो चलते हैं। तो ये पहुँच गई मैं वेंकटेश्वरा गारमेंट्स, जहाँ पे एक ही छत के नीचे सब कुछ मिल जाता है। और वैसे तो मुझे कुछ ख़ास चाहिए नहीं था क्योंकि मैं बहुत दिनों से बाहर निकली नहीं थी शॉपिंग के लिए, इसीलिए मैं ज़बरदस्ती आई हूँ। <laughs> मुझे कुछ ऐसा पर्टिकुलर चाहिए नहीं था, बट इस बार की शॉपिंग बहुत ही डिसअपॉइंटेड रही क्योंकि कुछ भी ख़ास नहीं था, कुछ भी नया नहीं था। इवन दो जो पुराना स्टॉक हम लोग इतना अच्छा देखा करते थे वो भी नहीं था। तो मैंने जो भी लिया मुझे नहीं चाहिए था, और जो कुछ थोड़ा बहुत चाहिए भी था तो वो मुझे मिला नहीं। इस बार मैं सजेस्ट करूँगी कि आप जाएं तो थोड़ा पता करके जाएं नया स्टॉक आया है कि नहीं, क्योंकि इस बार की शॉपिंग मेरे लिए बहुत ही बकवास रही। हाँ, फिर मैं पहुंची शूज़ सेक्शन में। ये वाले गोल्डन शूज़ मुझे बड़े अच्छे लगे। फिर मुझे याद आया कि मुझे अपने वॉकिंग के लिए शूज़ चाहिए थे, तो वो भी मुझे मिल नहीं रहे थे, पर देखते देखते मेरी नज़र चली गई इन जूतों पे, जो कि बहुत ही सिंपल थे, बहुत ही लाइट वेट थे, बिल्कुल हवा जैसे बोलते हैं ना, एयर शूज़ थे। मुझे बहुत पसंद आए, बिल्कुल मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग थे, क्योंकि मुझे बहुत ही सिंपल जूते पसंद है, ताम झाम लोगो ये वो बिल्कुल पसंद नहीं है। तो मैंने इनको पहना, थोड़ा सा वॉक किया, थोड़ा सा डांस किया। आप देख रहे हैं मैंने सॉक्स पहने हैं क्योंकि <laughs> सॉक्स मेरे बैग में ही रखे हुए थे, तो मैंने सोचा सॉक्स पहन के इनको ट्राई करते हैं। ये मुझे बहुत पसंद आया, हालांकि मुझे थोड़े से महंगे पड़े, बट मैंने इनको आजियो पे क्रॉस चेक किया। फोर्टी तक का साइज़ भी सेम था जो मुझे मिला। और मैंने तो जबकि जो लिए हैं वो फोर्टी फोर साइज़ के हैं। ये मुझे वाइट भी बहुत पसंद आया, बट ये बहुत बड़ी साइज़ के थे, इतने बेकार दिख रहे हैं, बट uh, सामने से बड़े अच्छे लग रहे थे। तो कुल मिला के मेरी हो गई शॉपिंग। ये लाल पीले रंग के नीचे जो <laughs> है सारे मेरे काले कपड़े हैं, सिर्फ ये दो कलर ही मैंने चूज़ किए हैं, बाकी सारे as usual black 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 black. Shopping के बाद मैं नीचे गई खाने पीने के लिए। मैं पहले भी ये रेस्टोरेंट आपको दिखा चुकी हूँ अपने व्लॉग में। थोड़ा सा रेस्टोरेंट में चेंजेस आ गया है, थोड़ा सा उन्होंने छोटा सा स्टेज बना दिया है। ये मुझे मिला कैंपा कोला।
ये बचपन में आप सबने देखा होगा, बाहर इसका स्टॉल लगा हुआ था और अंदर टेबल पे भी ये सबकी टेबल पे रखे हुए थे ताकि आप देखें और इसको ऑर्डर करें। बट ये था शायद ग्रीन एप्पल फ्लेवर जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, तो मैंने ऑर्डर किया I think orange और लेमन, या करेक्ट ऑरेंज एंड लेमन। इनका एक तरीका था खोलने का, हम बचपन में अंगूठा मार के खोला करते थे, बट इसका टेस्ट थोड़ा सा बेकार था, मेडिसिन मेडिसिन की बदबू आ रही थी तो मुझसे तो पिया नहीं गया। उसके बाद मेरा all time favourite chilli paneer और नूडल्स हमने ऑर्डर किए, जो कि इस बार बहुत माइल्ड थे। इस बार पूछा गया कि आप स्पाइसी खाएंगे कि हल्का पसंद करेंगे, तो हमने माइल्ड ही बोले। और इसको कहते हैं सिंधी में किन फित <laughs> यानी बाहर का खाना, कचरा खाना। सही है, बाहर तो कचरा ही होगा, बट आप देख रहे हैं ये कचरा मैं कैसे खा रही हूँ, गप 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 करके। <laughs> और ये हो गया खाना ख़त्म, पैसा हजम। लेकिन अभी नहीं, अभी नहीं, अभी तो आइसक्रीम बाकी है। ये मुझे यहाँ के स्टाफ ने ही सजेस्ट किया कि आप अरेबिक फालूदा ट्राई कीजिए। मैं तो चाहती थी प्लेन आइसक्रीम फालूदा खाना, पर मैंने कहा चलो बोल रहे हैं तो अच्छा ही होगा। दिखने में बहुत खूबसूरत था, कलरफुल था, इसमें सब कुछ था। चार तरह के फ्लेवर थे आइसक्रीम के, jams, choco chips, dry fruit, chia seeds, jelly, jams, सब कुछ, चॉकलेट सिरप। बट मुझे इतना पसंद नहीं आया क्योंकि ये सारी चीज़ें मुझे पसंद नहीं है आइसक्रीम में। आइसक्रीम प्लेन होनी चाहिए, इवन टूटी फूटी भी मैं पसंद नहीं करती हूँ उसमें डली हुई हो तो, बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए। और मेरी फेवरेट है लीची, तो वहाँ पे लीची का कोई ऑप्शन था नहीं तो हमने यही खा ली। बट खाते खाते लास्ट जो स्पून है वो मेरे दांतों में लग गया, बहुत ठंडा सा एकदम से झनझना सा गया मेरा मुंह, मुंह I mean मेरे दांत। और एक <laughs> बड़ी मज़ेदार बात हुई कि माउथ फ्रेशनर ना उन्होंने मुझे हाथ में सर्व किया, तो मैं <laughs> सोच में पड़ गई कहीं वीर का वो माउथ फ्रेशनर चोरी करने <laughs> वाला वीडियो वायरल होके इन तक तो नहीं पहुंच गया। फिर मैंने भी ट्राई किया कि मैं टिश्यू में मैं भी थोड़ा सा उठा लेती हूँ, बट नहीं, मेरी तो हिम्मत नहीं हुई। बट ऐसा नहीं था, बॉल वहीं रखा हुआ था, उन्होंने जस्ट एक कर्टसी के लिए हाथ में दिया था मुझे खाने के लिए। बस फिर ये खा पी के हम निकले वापस अपने बैक टू पवेलियन, और हमने अपनी टू व्हीलर ऐसे चलाई, ऐसे चलाई जैसे कि हम जेट उड़ा रहे हैं, क्योंकि टाइम हो रहा था थ्री थर्टी और हम चाहते थे कि बच्चों से पहले हम घर पहुँचे, बट ऐसा हुआ नहीं, बच्चे हमसे दो मिनट पहले पहुँच गए, सिर्फ दो मिनट पहले। फिर हम साथ ही घर अंदर गए।
और बच्चों को मालूम नहीं था, देखते से ही उन्होंने पूछा, आप लोग कहाँ से आ रहे हैं? हमने कहा, चलो भाई बताते हैं घर चल के। और ये क्या, ऊपर लॉक, दूसरा लॉक, ये सक्सेना जी को कोई समझाए कि हमारे घर में ना कुछ भी नहीं है चोरी करने के लिए, इतने लॉक लगाने की हमें ज़रूरत वैसे है नहीं। तो बस पेंजो घर गुरुओ जो दर, घर आके जो शांति मिलती है ना तो पूछो ही मत। और सबसे पहले मुझे चाहिए होती है एक कप कड़क चाय जो बिना लेट किए मैंने बनाई अपने लिए, क्योंकि मेरा सर जो है भारी हो रहा था। हमेशा बाहर जाते से ही मेरा सर फटने लगता है, बट इस बार चलो माइग्रेन का अटैक नहीं आया, बट स्लाइट हेडेक हो रहा था। और जैसे ही मैं चाय बना के आई तो ये मेरे बच्चों ने कांड करके रखा था, मेरे सारे कपड़े फैला दिए थे देखने के लिए कि मम्मा क्या लाई हैं। मेरी हालत देखिए आप लोग, बिल्कुल बुझी बुझी आंखें लाल, सर हाँ हाँ यही सर दुख रहा है मेरा। चाय पी के मैं तो बिल्कुल वहीं धड़ाम सो गई। सीधे उठी ये साढ़े पाँच बजे, क्योंकि ट्यूशन का टाइम हो रहा था। बच्चों को पढ़ाया, बच्चों को पढ़ा के सारा घर समेटा। फिर क्या था, इतना थक गई कि कुछ करने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। वहीं पड़े पड़े फिर मैं ढेर हो गई। तो फिर से एक बार थैंक यू सक्सेना जी का कि उन्होंने मुझे रात के खाने से बचा लिया और हम जाके बीरबल बिरयानी से अपनी फेवरेट पनीर बिरयानी लेके आए, क्योंकि इससे पहले जो है बच्चों ने मोमोज़ खा लिए थे तो उन्होंने बिरयानी नहीं खाई। वीरिका ने खाया सिर्फ आइसक्रीम और हाँ वीरिका ने सिर्फ आइसक्रीम खाया, उसने मना कर दिया क्योंकि उससे तो मोमोज़ भी नहीं खाए जा रहे थे, एक प्लेट मोमोज़ भी उसके अंदर नहीं जा रहे थे। घर पे आके उसने बोला खाली मुझे आइसक्रीम दे दो, मुझे और कुछ नहीं खाना है। ये भी बेचारी बहुत थक गई थी। जो हमारा बेटा है वो तो हमेशा एनर्जेटिक रहता है, वो तो कभी थकता ही नहीं है। तो बस फिर मैंने खाया रात का खाना, थोड़े सा बिरयानी, आइसक्रीम मैंने खाई नहीं। और इसी के साथ मैंने अपना आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म किया। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। जो मैं कभी नहीं बोलती हूँ, मैं आज बोलना चाहती हूँ, please do like subscribe my channel which is MJS vlog. Thank you for watching. Tata, bye bye, good night.